हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है फोकस आई के सीरीज में, जिसमें हम लोग लेकर आते हैं Main's रिलेटेड कोई एक टॉपिक। इस बार का जो टॉपिक है वो EVM इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। देखेंगे क्या क्या चैलेंजेस हैं, सिग्निफिकेंस क्या क्या है और सॉल्यूशंस क्या क्या हैं इस EVM के। तो चलिए शुरू करते हैं EVM रिलेटेड। यहाँ पे EVM मशीन आपको दिखाई दे रही है, उसके साथ वीवीपैट है और कंट्रोल यूनिट भी है। न्यूज में इसलिए था क्योंकि क्रेडिबिलिटी पर सवाल उठाए जा रहे हैं EVM के। बात यह है कि इस आरोप लगते हैं कि EVM की टेम्परिंग की जा रही है। टेम्परिंग का मतलब होता है कि उसके साथ, उसके सॉफ्टवेयर के साथ छेड़छाड़ किया जा रहा है, जिसके बाद वो जो है किसी खास पार्टी के तरफ उसके वोट चले जाते हैं। जब आप EVM इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में जब आप अपना वोट प्रेस करते हैं तो आप जिस कैंडिडेट को दे रहे होते हैं वहाँ नहीं जाता है, बल्कि कहीं और किसी और पार्टी पर चला जाता है। ये कंसेप्ट है टेम्परिंग का। तो ऐसे आरोप लगते हैं, कोई प्रूफ नहीं है, ठीक है। ये कहानी शुरू हुई थी जब 2014 में चुनाव हुए थे बीजेपी लोकसभा के चुनाव, जिसमें बीजेपी बहुत सारे वोट से जीती थी। इसके बाद जब विधानसभा चुनाव हुआ यूपी में, उसके बाद बीएसपी ने बहुत ज़्यादा तेज़ से आरोप लगाया बीजेपी के ऊपर कि उन्होंने टेम्परिंग कराया है जो है ईवीएम्स का। उसके बाद अभी जो यूपी में मेयर्स के चुनाव हुए उसमें भी बीजेपी जीती, जिसके बाद और ज़्यादा जोर हो गया। और अभी जो है हिमाचल प्रदेश और गुजरात में जो चुनाव चल रहे हैं उसके बाद फिर से EVM न्यूज़ में है, इसलिए हम लोग इसको डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। आम आदमी पार्टी और बीएसपी जो है बहुत ज़्यादा EVM पर ही आरोप लगाती है। देखते हैं EVM काम कैसे करता है। ये जो है EVM है, यहाँ पे ये इसमें आप वोट डालते हैं, ये है वीवीपैट, ये है कंट्रोल यूनिट, ठीक है। तो यहाँ पे जो वैलेटिंग यूनिट है इसमें आप प्रेस करते हैं और फिर इसमें कंट्रोल यूनिट में जाके वो रिसीव हो जाता है, उसके बाद वहाँ पे सेव हो जाता है। ये वीवीपैट क्यों लाया गया था? वीवीपैट इसलिए लाया गया था, बाद में लाया गया ये वीवीपैट कि जिस कैंडिडेट को आपने वोट दिया यहाँ से एक स्लिप निकलेगी, स्लिप में आप देख सकेंगे कि किसको आपने वोट दिया, ठीक है। पार्टी का नाम होगा, उसके अलावा जो है चिन्ह होगा, ये दो बातें होंगी। यहाँ पे पर्ची निकलेगा और फिर वो अंदर ही चला जाएगा, मतलब आपको पर्ची फिजिकली मिलेगा नहीं, सिर्फ आप देख सकते हैं। ये है वीवीपैट का कंसेप्ट, ठीक है। पहली बार जो है EVM का यूज किया गया था केरला असेंबली में उन्नीस सौ बयासी के दौरान, ठीक है। पहली बार EVM का यूज किया गया था केरला असेंबली में। फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर सकते हैं आप। उसके अलावा प्रोडक्शन और डिजाइन कौन करता है EVM का? दो इंडियन पीएसयूज हैं, Bharat electronic limited, electronic corporation of India limited. ये दो कंपनियां हैं जो इसको EVM को डेवलप करती हैं। उसके अलावा एक सीक्रेट कोड होता है, ठीक है, सीक्रेट सोर्स कोड होता है इस EVM के अंतर्गत अंदर, ठीक है, जिसको कोई खास जो इंजीनियर बना रहा होता है उसको ही पता होता है, फिर इंजीनियर्स को पता होता है, लेकिन उनको ये नहीं पता होता है कि ये EVM कहाँ पे लेके जाके फिट किया जाएगा, किस कंस्टिट्यूएंसी में इसका यूज किया जाएगा, ये उस इंजीनियर को पता नहीं होता है। इसलिए ये कहते हैं कि फुल्ली प्रूफ है। कई लोग आरोप लगाते हैं कि इस इंजीनियर को तो पता है भाई, इससे हो सकता है कि कहीं लीक कर जाए, लेकिन इसका सॉल्यूशन ये है कि उसको भी नहीं पता होता है कि जिस EVM का वो कोड जानता है वो कहाँ पे यूज किया जा रहा है।
क्यों इंडिया में EVM का यूज करना शुरू किया गया? बात यह है कि इंडिया की डेमोक्रेसी, इंडिया जो है बहुत बड़ा डेमोक्रेसी है, 125 करोड़ लोग हैं जिसमें आठ मिलियन, आठ सौ मिलियन वोटर्स हैं। तो 800 मिलियन वोटर्स को अगर वोटिंग करवानी है और आप पेपर बैलेट लेकर बैठे तो संभवतः बड़ी मुश्किल हो जाती है, सभी लोग जो है आ पाएँ और वोटिंग कर पाएँ। कई सारी समस्याएँ हैं, हम लोग एक एक करके देखते हैं क्या समस्याएँ आती हैं अगर हम EVM का यूज नहीं करते हैं तो। तो पहली बात हमने बात करी कि जो लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है, सब डेमोक्रेसी का मतलब है भाई सब लोग पार्टिसिपेट करें, तो पार्टिसिपेशन बढ़ाने के लिए सबसे अच्छा उपयोग माध्यम है हमारे लिए EVM. EVM आया, आपने बटन प्रेस किया, रिसीव हो गया और वो सारी बातें चलती रही प्रोसेस में, जो आपको पता है। लेकिन पेपर बैलेट में क्या होता था कि एक तो इतना सारा पेपर्स आपको प्रिंट करने पड़ते थे, तो ढेर सारे पेड़ों को काटा जाता था, जिसके चलते जिसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा पड़ जाता था, ठीक है। और बहुत सारे लोगों को जैसे मान लीजिए थंब लगाया उन्होंने, ठीक है, पेपर बैलेट मान लेते हैं, तो पेपर बैलेट में उन्होंने एक, एक कॉर्नर होगा, एक मान लीजिए इतना बड़ा कॉर्नर है, यहाँ पे मान लीजिए थंब लगाना है, ठीक है, उन्होंने थंब यहाँ लगाया और यहाँ ना लग के यहाँ लग गया हल्का सा, ठीक है, यहाँ पे पहुँच गया इधर, तो अब वो जो है वोट को काउंट नहीं किया जाता था पेपर बैलेट में। तो ये एक समस्या ये भी थी। उसके अलावा पेड़ इतने सारे काटे जाते थे, उसकी समस्या हम इन्वायरमेंट प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, लेकिन हम फिर भी जो है अभी भी पेड़ों को काट रहे हैं वोटिंग कराने के लिए, और 800 मिलियन वोटर्स हैं और हर बार कहीं ना कहीं जो है विधानसभा कहीं लोकसभा चुनाव होते रहता है, तो फिर उसमें इतना सारा पेड़ों की कटाई हो जाती है और कॉस्ट बहुत ज़्यादा पड़ जाता है। इंटायर प्रोसेस बहुत डिफिकल्ट थी जो है पेपर बैलेट में, सिंपल प्रोसेस नहीं था, आपको जो है आपको अंगूठा लगाना होता था, इस टाइप की जो है प्रोग्रामिंग थी, तो उसमें बहुत दिक्कत होती थी, कॉस्ट इफेक्टिव नहीं था। इस बार जो है हम लोग EVM जब यूज कर रहे हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है, लॉन्ग टर्म में तो बहुत ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है भाई। पेड़ों को नहीं काटेंगे तो एक पैसा बचेगा। उसके अलावा जो है EVM को ले जाने लाने में बड़ी दिक्कत नहीं होती है। मतलब पेपर बैलेट में क्या था कि बहुत सारे जो है पेटियां बनती थी, जितने लोगों ने पर्चे में अपना दर्जा किया उस सब पर्चे को तो पहुंचाना पड़ेगा कहीं पे, तो उसको ले जाने में और लाने में बहुत समस्या हो जाती थी, ट्रांसपोर्टेशन में दिक्कत होती थी। उसके अलावा कैप्चरिंग हो जाती थी, ठीक है, पूरा पूरा बूथ लूट लिया जाता था। अब EVM में किसको लोड लोगे, कौन सी पर्ची आप डाल दोगे नया, कौन सी पर्ची पुरानी डाल दोगे, ठीक है, इस टाइप का आप काम नहीं कर पाओगे, तो बूथ कैप्चरिंग वगैरह जो है उससे मुक्ति मिल गई। उसके अलावा जो EVM जो है, EVM बैटरी पर चलती है, किसी प्रकार की इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत नहीं होती है, तो ये हर जगह पर काम कर सकता है। मतलब गाँव इलाके जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का इलेक्ट्रिसिटी नहीं है वहाँ पे भी आप EVM का आसानी के साथ यूज कर सकते हैं। जहाँ ट्रांसपोर्टेशन नहीं है सही से, थोड़ी सी मशीन अगर ले जाने की आपके पास व्यवस्था है तो आप EVM ले जा सकते हो, वरना बक्से भर भर के ले जाने पड़ते थे। आपने गाँव में, अगर आप गाँव में रहे होंगे तो आप देखे होंगे कितने सारे बक्सों का यूज़ किया जाता था चुनाव के दौरान। उसके अलावा अगर EVM आप यूज़ नहीं करते हैं तो बहुत सारे जो है जब आप गणना करते हैं, काउंटिंग प्रोसेस होती है, उसमें मिस्टेक्स भी होती हैं। उसके अलावा जो है बहुत समय लगता है। आप जानते होंगे पिछले जब EVM यूज़ नहीं किया जाता था आपके गाँव वगैरह में, तो उसमें कितना समय लग जाता था, पाँच से छः दिन लग जाते थे जो है वोटिंग गिनने में, उनके सारे जितने वोट्स हैं उसको गिनने में ही बहुत सारे समय लग जाते थे, जिसके चलते जो है रिजल्ट जल्दी नहीं आ पाता था। अब आप देखते हैं कि एक ही दिन में गणना शुरू हुई और उसी दिन जो है रिजल्ट आ गया। तो ये सारा प्रोसेस जो है कैसे आया, ट्रांसपेरेंसी भी है, किसको कितना वोट गया, पूरी बातें जो है एकदम कंप्यूटराइज्ड फॉर्म में आपको मिल सकती हैं। तो यही कहेंगे कि इसने वोटिंग काउंटिंग प्रोसेस को जो है बहुत तेज़ कर दिया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अच्छी बातें हैं EVM की। लेकिन इतना सब कुछ हुआ फिर भी ये जो है इतना सारा फ़ायदा है फिर भी ये न्यूज़ में रुका नहीं, इसका हमेशा विवादास्पद रहा। विवाद किस बात? टेम्परिंग के लेकर। जब टेम्परिंग विवाद इतना ज़्यादा बढ़ गया तब सब लोगों ने सोचा कुछ और यूज करते हैं। फिर नया कंसेप्ट आया गया वीवीपैट का, ठीक है, VVPAT voter verified paper audit trail, ठीक है, वीवीपैट वीवीपैट का यूज करना शुरू किया गया। वीवीपैट पहली बार यूज किया गया 2013 में नागालैंड में। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। पहली बार नागालैंड में यूज किया गया वीवीपैट का, ठीक है। वीवीपैट क्या है, जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे कि ये वीवीपैट है, ठीक है। इसमें क्या होती है, एक पर्ची निकलती है जिसमें आप देख सकते हैं कि जब आपने बटन प्रेस किया तो यहाँ पे एक पर्ची निकली पाँच सेकंड के लिए, जिसमें उसमें क्या लिखा है, इसमें उस कैंडिडेट का नाम नहीं होता है, उस पार्टी का नाम होता है, उसके अलावा उसका सिंबल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे वो पर्ची निकली और उसने दिखाया आपको कि हाँ आपने इसको इसको दिया है, उसके बाद वो पर्ची अंदर ही चली गई, ठीक है, वो आपको मिलती नहीं है। तो ये वीवीपैट लाया गया। लेकिन फिर भी ये क्वेश्चन रुका नहीं कि क्या वीवीपैट सही है कि गलत है, ठीक है। वीवीपैट पर भी कई बार जो है सवाल उठे कि जो वीवीपैट भी पर्ची दिखा रही है वो भी गलत दिखाती है, कभी-कभी उसमें भी मल फंक्शंस पाए जाते हैं। लेकिन फिर क्या किया इलेक्शन कमीशन ने, खुला चैलेंज किया, खुला चैलेंज पाए किया कि आओ चेक करो और किसी के अंदर दम है तो हैक करके दिखाओ, इस टाइप का चैलेंज दिया था इलेक्शन कमीशन ने, ठीक है। तो इलेक्शन कमीशन इसके बाद कई सारे जो एक्सपर्ट आए, ठीक है, फॉरेन के एक्सपर्ट आए, उन्होंने एग्जामिन किया कि क्या वोटिंग EVM सही है कि गलत है। तो उन्होंने कहा नहीं परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं, आप कर सकते हो। लेकिन फिर कुछ आई I T आए और उन्होंने कहा हम इसको हैक कर सकते हैं, ठीक है। कैसे हैक कर सकते हैं, एक काम कर सकते हैं, इसमें जो है एक चिप होती है, अगर उस चिप को ऐसा देखो, सरकार क्या कहती है, सरकार कहती है अगर इस चिप को, या इलेक्शन कमीशन क्या कहता है, इलेक्शन कमीशन कहता है अगर इस चिप को आपने निकाल दिया तो आपकी EVM डिस्ट्रॉय हो जाएगी, जल जाएगी। लेकिन कुछ लोगों ने कहा कि अगर हम चाहें तो रिमोट सेंसिंग डिवाइस के द्वारा, रिमोट डिवाइस के द्वारा हम इसमें जो है प्रोग्रामिंग कर सकते हैं और जो है बदल सकते हैं इसका प्रोग्राम। उसके अलावा एक नई सीडी प्री प्रोग्राम चिप्स इसमें लगा सकते हैं जो कि इसके जो है प्रोग्रामिंग को बदल सकती है और जिधर चाहे उधर वोटिंग करवा सकती है। इस प्रकार के कुछ जो है एक्सपर्ट ने दावा किया, आई I T ने दावा किया। फिर ये लगातार न्यूज़ में चलती गई, चलती गई और अभी भी है, ठीक है। अगर बात करें कि पेपर वैलेट का क्या अच्छा बात है, अगर हमको EVM हटा के पेपर वैलेट का यूज कर लेना चाहिए तो उसका क्या-क्या फ़ायदे हैं, ठीक है। आर्गूमेंट्स अगर आपको लिखनी है तो फटाफट ये पॉइंट्स लिख सकते हैं। पहली बात ये कि मल फंक्शनिंग के जो है बहुत सारे जो है मिसयूज कर देखा गया है, पाया गया है EVMs के, ऐसा मतलब रिपोर्ट्स आई हैं, तो उसको भी ख़त्म करने के लिए आप फिर से पेपर की तरफ जा सकते हैं। उसके अलावा आप फिजिकली चेंज कर सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया कि नए चिप लगा दीजिए, उसके बाद इसमें थोड़ा सा परिवर्तन किया जा सकता है, तो ये एक पॉइंट्स लिख सकते हैं। उसके अलावा एक बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है यूएस की, यूएस अभी भी जो है पेपर बैलेट का यूज करता है। यूएस इतना टेक्नोलॉजी एडवांस देश है, लेकिन फिर भी वो EVM का यूज क्यों नहीं करता है? वो अपनी डेमोक्रेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए वो भी तो EVM का यूज कर सकता था, लेकिन वो उस वहाँ के लोग जो हैं अभी भी प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में जो है पेपर बैलेट का यूज करते हैं। तो भारत को क्या आन पड़ी थी कि इतना जल्दी जो है EVM का यूज करने लगा। हालाँकि आप इसके पक्ष में अगर लिखना चाहें तो ये लिख सकते हैं कि यूएस कितना छोटा देश है, मतलब देश एरिया वाइज नहीं, वहाँ के लोगों के वाइज, ठीक है, वहाँ के जो जनसंख्या वहाँ कम है, हमारे यहाँ जनसंख्या इतने ज़्यादा है तो हम लोगों को सबको तो वोटिंग दिलवानी है, तो तभी हम EVM का यूज कर रहे हैं। लेकिन आप ये पॉइंट जब एनटी में लिख रहे हैं तो ये लिख सकते हैं कि यूएस जो है अभी भी यूज कर रहा है पेपर बैलेट का, ठीक है। तो ये सारे कुछ पॉइंट्स हैं। उसके अलावा वीवीपैट में भी अब जो है मिसफंक्शन पाए गए हैं, बहुत जगह जो है पर्ची नहीं निकली है, ऐसे टाइप के जो है रिपोर्ट्स आए हैं। तो ये सारे कारणों से आप कह सकते हैं कि जो है हमको फिर से पेपर बैलेट की तरफ लौट आना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा जैसा कि मैंने बताया कि पेपर बैलेट के साथ भी कुछ समस्या है। पहली समस्या है कि इसको ट्रांसपोर्ट करने में बड़ी दिक्कत होती है। ढेर सारे बक्से बक्से मैंने गांव में देखा है कि ढेर सारे बक्से होते थे, कम से कम पंद्रह या बीस ट्रक आते थे, उनको लेके जाते थे इस टाइप का, तो वहाँ पे भी दिक्कत होती थी। उसके अलावा जो है इन बक्सों की गार्डिंग की समस्या होती थी कि मतलब बीच में उसको कोई कैप्चर ना कर ले, जो है बाहुबली टाइप के लोग, तो इसकी भी समस्या आती है पेपर बैलेट के साथ, तो इसका एंटी में लिख सकते हैं आप। उसके अलावा सिग्निफिकेंस क्या है, आर्गूमेंट अगर आप लिखें EVM के पक्ष में लिखें तो क्या-क्या पॉइंट्स दे सकते हैं, ठीक है। तो पहली बात यह है कि जो फ्रॉड्स पाए जाते थे, फ्रॉड्स होते थे इलेक्शन, इलेक्शन में, जैसे मान लीजिए कि आ, बहुत सारे लोगों को आके उन्होंने वोट दिलवा दिया, उस टाइप का फ्रॉड्स। उसके अलावा जो हमने बात की कि बाहुबली टाइप के लोग जो आते हैं इलेक्शन में फ्रॉड करते थे, उससे बचने के लिए आप EVM का यूज कर सकते हैं। बहुत सारे एरिया जैसे छत्तीसगढ़ के नक्सलवाड़ी एरिया है, आपने न्यूटन फिल्म देखी होगी तो पता होगा कि कौन-कौन से लोग जो है अभी वोटिंग EVM के बारे में नहीं जानते या वोटिंग राइट्स के बारे में नहीं जानते, वहाँ पे यूज करना आसान है EVM का। उसके अलावा जो है जैसे मैंने आपको बताया कि जहाँ पे इसका संबंध जो है आपके डेवलपमेंट से भी है। अगर EVM का यूज करते हैं तो उससे संबंध डेवलपमेंट से भी है। कैसे? अगर EVM का यूज करते हैं तो ढेर सारे लोग डेमोक्रेसी में आएंगे, जो लोग अपनी वोटिंग देंगे, अपनी आवाज़ उठाएंगे, अपने प्रतिनिधि को जो है आपके सेंटर स्टेट में भेजेंगे। तो जब सेंटर स्टेट में भेजेंगे तो उनके लिए जो खास व्यक्ति आया है वो उनके लिए जो है कानून बनाने की कोशिश करवाएगा और उन खास व्यक्तियों का जब विकास होगा तो डेवलपमेंट प्रोसेस में भागीदारी बनेंगे। मान लीजिए छत्तीसगढ़ का कोई व्यक्ति है जो चुनाव लड़ा और जीत गया, तो वो प्रॉपर जानता तो होगा कि उनका प्रॉब्लम क्या है, ठीक है। तो पहली बात तो ये थी कि जब पेपर वॉलेट था तो वो वोट दे ही नहीं पाते थे। अब ये जब EVM आ जाएगा तो वोट देंगे, वोट देंगे तो उनका प्रतिनिधि चुना जाएगा और प्रतिनिधि चुना जाएगा तो अपनी बात उठाएगा और जब बात उठाएगा तो उनके लिए डेवलपमेंट काम किए जाएंगे, ठीक है। तो ये एक चेन जुड़ता चला जाता है। उसके अलावा जो बीकर सेक्शन के सोसाइटी के जो लोग हैं, जो कभी इलेक्ट्रॉनिक जो है पेपर बैलेट में विक्टिम रहे हैं उनके लिए भी ये बहुत अच्छा काम है EVM. उसके अलावा जो है इलेक्टोरल प्रोसेस को और बहुत कॉम्पिटिटिव बनाता है। क्यों, कैसे? क्योंकि जैसे जब पेपर बैलेट था तो बहुत सारे लोग पार्टिसिपेट ही नहीं करते थे वोटिंग देने में, वोट देने में। जब EVM आया तो ढेर सारे लोग जब आएंगे वोट देंगे तो ढेर सारे कॉम्पिटिटिव जो हैं, कंपटीटर जो है एलिमिनेट हो जाएंगे। इस पाए कि बहुत सारे वोटर्स जो हैं आ गए हैं सामने, तो जिनको नहीं भी वोट देना होता था वो भी वोट देंगे। तो अब ज़्यादा लोगों की जो है तार्किकता बढ़ेगी और ज़्यादा लोग कंपटीशन में जो है आ पाएंगे। उसके अलावा अगर हम बात करें री इलेक्शंस की, तो री इलेक्शंस के एक्सीडेंट जो है बहुत कम हुए हैं, बहुत कम इंसिडेंट्स हुए हैं जो री इलेक्शन हुए हैं EVM आने के बाद। पहले क्या होता था कि जब पेपर बैलेट होता था तो री इलेक्शन के जो है घटनाएं बहुत ज़्यादा पाई जाती थी कि मिसमैच हो गया या मल फंक्शनिंग हो गई, बूथ कैप्चरिंग हो गई। लेकिन EVM में क्या होता है कि अब छोटी सी मशीन है, चिप निकाला, ठीक है, बक्से में रखा और लेके चले गए। तो अब री इलेक्शन की जो घटनाएं बहुत कम आ रही हैं जब से EVM आया है। तो ये कुछ पॉजिटिव कुछ निगेटिव, पेपर बैलेट का क्या यूज है, उसका क्या दिक्कत क्या है उसके साथ, ये सारी बातें EVM अगर हम रखते हैं तो उससे उसकी पॉजिटिव बातें क्या हैं, ये सारी बातें हमने करी। उम्मीद करता हूँ आप लोगों के लिए, आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर लास्ट में मैं कंक्लूजन पे जाऊँ तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है, डेमोक्रेसी जो बेस्ड है वो है आपके ट्रस्ट पे, बिलीफ पे और फेयरनेस पे, ठीक है। एक बात आती है ट्रस्ट, बिलीफ, और तीसरी बात जो आती है आपकी फेयरनेस की। अगर डेमोक्रेसी में ये तीनों बातें अगर किसी भी प्रकार से कमज़ोर पड़ी तो आपकी डेमोक्रेसी चरमरा जाएगी, ठीक है। इन लिए इसलिए ज़रूरी है कि EVM पे जो विश्वास लोगों का उठ रहा है, पॉलिटिकल पार्टीज़ का विश्वास उठ रहा है, कुछ लोगों का भी विश्वास जो उठ रहा है, उसको मेंटेन कीजिए, जिससे कि आपकी जो डेमोक्रेसी वो मेंटेन हो जाए, ठीक है। अगर ये मेंटेन नहीं होता है तो जो बार बार चुनाव लड़ने की जो कैपेसिटी है, जो जो एक क्षमता है, ठीक है, इंथुजियाज्म है, जो लोग हार जाते हैं वो फिर से लड़ना चाहते हैं, वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। अगर EVM के टेम्परिंग से लोग अगर डिमोरलाइज हो जाएंगे, ठीक है, तो वो दोबारा चुनाव में लड़ेंगे नहीं, तो फिर डेमोक्रेसी किस बात की। तो डेमोक्रेसी को अगर आपको प्रोटेक्ट करना है तो EVM की जो है टेम्परिंग को जो है उसकी जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसको ख़त्म करना पड़ेगा। उसके अलावा उसकी तार्किकता को सिद्ध करनी होगी जो है इलेक्शन कमीशन को। तो उम्मीद करता हूँ आपको सारी बातें समझ में आई होगी और thank you so much, thank you so much for discussion.